हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बीपीएनएल भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के notification और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। दोस्तों, इस vacancy के लिए आवेदन आपको आने वाली 25 जनवरी 2024 तक करना होगा, लेकिन आवेदन करने से पहले एक बार वीडियो को अच्छे से देख लें, समझ लें किसको आवेदन करना चाहिए, किसको आवेदन नहीं करना चाहिए। इस vacancy के अंदर अगर आप आवेदन करते हैं और आपका सिलेक्शन होता है तो आपको काम क्या करना होगा, उस काम के कितने पैसे आपको मिलेंगे, क्या टारगेट बेस पे आपको काम करना होगा, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही साथ एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, how to apply, कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे, कंप्लीट जानकारी आपको मिलने वाली है। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, आवेदन करने से पहले एक बार ज़रूर वीडियो को देख लें। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो एक हज़ार आठ सौ चौरासी पदों पर इस बार भर्तियां, जहां पे आपको चार तरह की अलग अलग पोस्टें मिलेंगी, जहां पे दसवीं पास वाले कैंडिडेट भी आवेदन करेंगे, बारहवीं पास वाले भी, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए भी अलग अलग पोस्ट vacancy हैं। वेतन की बात करें, ऑन एवरेज पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी notification में दर्शाई गई है। असिस्टेंट ट्रेनर और दो तरह की पोस्टें आपको यहाँ पर मिलेंगी। चूँकि ये ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, इसीलिए आप लोग भारत के किसी भी राज्य से इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। मेल एंड फीमेल, महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आयु सीमा यानी कि उम्र आपकी 18 से लेकर 40 साल के बीच में होनी चाहिए। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको आपके काम की लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली वीडियोज़ की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल notification को जरूर ऑन करिएगा। आइए देखते हैं ऑफिशियल notification और कैसे आप लोग जो है तो इस vacancy के लिए आवेदन करेंगे। तो दोस्तों, notification ओपन हो चुका है, देख सकते हैं। प्रशिक्षण विभाग बीपीएनएल पशुपालक कौशल प्रशिक्षण केंद्र भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड, आवश्यकता करके ही इनके notification रिलीज होते हैं। पहला डाउट होगा गवर्नमेंट जॉब है, बिल्कुल नहीं, गवर्नमेंट जॉब नहीं है, प्राइवेट संस्थान है, प्राइवेट कंपनी की तरह आप इसको ले सकते हैं। आवेदन करने का तरीका ऑनलाइन ही रहेगा, जिसके अंदर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट बताई गई है। अभी यहाँ पे आपको पोस्ट का नाम बताया गया है, पदों की संख्या और उसका वेतन। केंद्राधीक्षक की पोस्ट है 314 नंबर ऑफ vacancy, अठारह हज़ार रुपये का वेतन है। सहायक केंद्र अधीक्षक यानी कि असिस्टेंट की पोस्ट है 628, पंद्रह हज़ार का वेतन है। प्रशिक्षक यानी कि ट्रेनर की vacancy है 942 नंबर ऑफ vacancy है और यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये का वेतन है। इसी तरह पशु स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी ए डब्ल्यू एच की पोस्टें हैं, प्रत्येक पंचायत स्तर पर भर्तियाँ मिलेंगी, पच्चीस हज़ार रुपये का वेतन मिलेगा।
इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको बताया गया है कि ज़रूरत के हिसाब से पदों की संख्या को बढ़ाया या घटाया भी जा सकता है। इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है, आपको ये दो लाइनें ज़रूर देख लेना है। लक्ष्यानुसार कार्य नहीं करने पर मासिक वेतन का भुगतान नियमानुसार अनुपातिक कटौती कर किया जाएगा। यानी कि अगर जो लक्ष्य टारगेट आपको मिला है उसको पूरा नहीं करते हैं तो जो वेतन आपको मिलेगा उसमें कटौती कर दिया जाएगा। और इसके साथ ही दूसरी जो लाइन यहाँ पे लिखी है, उपयुक्त मासिक वेतन के अलावा किसी भी प्रकार का अन्य भत्ता देय नहीं होगा। यानी कि केवल और केवल जो सैलरी वेतन पहले से ही डिसाइड करी गई है केवल वो मिलेगा, आपको किसी भी तरह का कोई भत्ता नहीं मिलेगा। निगम में दो साल कार्यकाल पूरा होने के बाद विशेषाधिकार के रूप में यात्रा भत्ता, दैनिक भत्ता, आवास भत्ता आदि नियमानुसार दिया जाएगा। लेकिन अगर दो साल का काम आप पूरा कर लेते हैं तो आपको ये सभी भत्ते मिलेंगे, जिसके अंदर रहने का, खाने का, यात्रा करने का, आने जाने का सभी भत्ता मिलेगा। जिन ग्राम पंचायतों के नाम ऑनलाइन आवेदन पत्र में नहीं है उनमें ए डब्ल्यू एच आरक्षित किए जा चुके हैं। यानी कि जो आवेदन करते वक्त जिन ग्राम पंचायतों के नाम नहीं मिलेंगे वहाँ already A sorry A H W की पोस्ट भरी जा चुकी है। इसके बाद अगला है कि एक ग्राम पंचायत के लिए एक से अधिक ए एच डब्ल्यू पद के आवेदन प्राप्त होने पर चयन प्रक्रिया के अनुसार ए डब्ल्यू एच चयनित किया जाएगा। अभी देख लेते हैं कि क्या योग्यता आपकी चाहिए होगी। केंद्राधीक्षक पोस्ट के लिए स्नातक यानी ग्रेजुएशन, सहायक केंद्राधीक्षक पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास यानी बारहवीं पास, प्रशिक्षक यानी ट्रेनर के लिए यहाँ पे आपका डिप्लोमा या तीन वर्षीय डिप्लोमा या फिर स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन डिग्री, और आखिरी में पशु स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए दसवीं पास यहाँ पे मांगा गया है। इसके नीचे आएंगे तो आपका स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए और चरित्र भी आपका उत्तम होना चाहिए। अभी यहाँ से नीचे आ जाते हैं, उम्र के बारे में बात करते हैं तो उम्र आप देख सकते हैं केंद्राधीक्षक के लिए 21 से 40, सहायक केंद्राधीक्षक के लिए 18 से 40, प्रशिक्षक के लिए 21 से 40 और पशु स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए 18 से 40 साल की उम्र रखी गई है। बात करते हैं आवेदन करने की अंतिम तिथि के बारे में। 25 जनवरी रात के 12 बजे तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने की शुल्क यहाँ पे दी हुई है सभी पोस्टों की। आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करने वाले हैं यहाँ देख सकते हैं। किसी भी कैटेगरी को छूट नहीं मिलेगी, सभी कैटेगरी यानी सभी वर्गों के लिए एक ही एप्लीकेशन फीस है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका पद का नाम लिखा है, लक्ष्य या टारगेट या कार्य दायित्व आप देख सकते हैं, यानी कि आपको काम क्या करना होगा। तो सभी पोस्टों के काम यहाँ पे लिख दिए गए हैं, इसको आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लक्ष्य अनुसार काम पूरा कर लेते हैं तो एक चीज़ है यहाँ पर कि अगर टारगेट कंप्लीट करते हैं तो अलग अलग पोस्ट के हिसाब से वाहन भत्ता भी आपको दिया जाएगा। जैसे पहली पोस्ट में तीन हज़ार रुपये का भत्ता है, इसके बाद दूसरी पोस्ट के अंदर दो हज़ार रुपये का भत्ता है, ये आपको अलग से मिलेगा सैलरी के बाद। तीसरी पोस्ट में आपको कुछ चीज़ें बताई गई हैं, इसको देख सकते हैं। इसके अंदर केवल और केवल आपका जो है तो वेतन है और दस परसेंट की मासिक वेतन में वृद्धि भी है, यानी कि दस परसेंट पैसा आपका हर साल बढ़ता जाएगा।
इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो ढाई लाख का दुर्घटना बीमा भी आपका किया जाएगा। चयन आपका ऑनलाइन एग्जाम के बेसिस पे होगा, जो कि आपको अपने घर पे रह के देना होगा। किसी भी cyber cyber cafe phone email phone के माध्यम से या फिर आप लैपटॉप डेस्कटॉप के माध्यम से दे सकते हैं। उसके बाद आपका इंटरव्यू होना है, इंटरव्यू यानी साक्षात्कार, इसके लिए भी आपको नंबर्स दिए जाएंगे। ये कंप्लीट जानकारी आप इसको देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आवेदन करने का प्रोसेस क्या रहेगा, इसके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां पे आप लोग कमेंट करते हैं पिन कर दिया गया तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहां से notification डाउनलोड करेंगे और यहां से क्लिक here पे क्लिक करके आवेदन करेंगे। ध्यान रखिए आवेदन उन्हीं को करना है जो पूरी जानकारी देख लिए हैं, टारगेट वगैरह पूरा करने में सक्षम हो सकते हैं और ये प्राइवेट लेवल की जॉब है। इसको करने के लिए जो है तो अगर रेडी है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, किस पोस्ट के लिए आवेदन करने वाले हैं। उसके बाद अप्लीकेशन फ़ीस ऑलरेडी आ जाएगी, टेंथ पास क्वालिफिकेशन भी आ जाएगा, अपना name, phone number, father name, इसके बाद फादर का mobile number, date of birth, email ID और एक एड्रेस, अपना राज्य यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपनी तहसील, अपना ग्राम पंचायत यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तहसील के हिसाब से जो भी तहसील आप सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट पहले सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको तहसील सेलेक्ट करना, उसके बाद ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना, उसके बाद अपना पिन कोड डालेंगे, अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे और यहाँ पे क्लिक करके जो है तो नीचे नेक्स्ट की बटन पे क्लिक कर देंगे। अगले पेज के अंदर फीस पेमेंट हो जाएगा और उसके बाद आपका फॉर्म जो है तो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो ये इजी सी प्रोसेस है। बाकी की जानकारी के लिए Nokari Khabar डॉट कॉम पे आएंगे तो आपको पोस्ट वाइज कंप्लीट जानकारी दी गई है। देखिए जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनके पास समय नहीं है, वो जो है तो इस चीज़ को ना करें तो बेहतर रहेगा। लेकिन जो पैसे कमाना चाहते हैं, प्राइवेट जॉब के अंदर जाना चाहते हैं, उनके लिए ये जॉब बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि इसके लिए आपको घर से आवेदन करना होगा, घर में ही रह के आपको एग्ज़ाम देना होगा, ऑनलाइन इंटरव्यू भी आपका हो सकता है। उसके बाद आपको सिर्फ ज्वाइन कर लेना है और काम को करना है और पैसे कमाना है। तो उन लोगों के लिए जॉब बेहतर है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जानकारी को notification में देख लें, उसके बाद ही आवेदन करें। बाद में जो है तो ब्लेम नहीं करिएगा कि ऐसा ऐसा हो गया, आवेदन भी कर दिया, अभी जॉब करने का भी मन नहीं है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।